हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग देखने वाले हैं question no.6 problem set 2 का class 9 mathematics का जो की है M.S. board के हिसाब से ठीक है? मतलब जो syllabus है हमारा वो महराश्र बोड के हिसाब से हम लोग कर रहे हैं, ठीक है? question no.6 है हमारे पास write the simplest form of the rationalizing factor for the given certs मतलब इस question का meaning क्या हुआ? इस type के question भी हम लोग कर शूके practice set में है ना? कि 32 है जिसे, तो 32 का simplest third क्या होगा? for example root 2 तो root 2 का rationalizing factor क्या हो जाएगा? root 2. तो root 2 से multiply करना है तो एक positive rational number हमें मिलेगा, है ना? तो वो root 2 क्या कहला है का rationalizing factor ठीक है? कैसे करना है? चलिए देखते हैं. first question लेते हैं. तो first question है हमारे पास root 32. अब root 32 है. अब हमें कोई ऐसा number चाहिए कि हम इसको तोड़े तो एक number perfect square मिले. जैसे कि 16 into 2. 16, 2, 32 होता है. और 16 क्या है? एक perfect square है. है ना? 4 का square है 16. clear? लेकिन हमें सोचने में time लगता है कि ऐसा कॉन सा number होगा, 15 into 2 क्या होगा, 16 into 2 है ना? तो हम क्या करेंगे? सबसे easy method. सबसे easy method कि इस ओ 32 है, इसको SCF निकाल लो इसका. तो क्योंकि इसमें सोचने में time लगता है और SCF ही हो जाता है चुटकी बसा के तो 2 के table से 3 तो नहीं आता है, मतलब 1 आता है, 1 times 2 आता है, फिर 12 कितना हो गया? 6, 6 times 12, 16 बन गया, अब आगें 2 के table से 8 time, 2 के table से 4 time, 2 के table से 2 time, 2 के table से 1 time. 2 क्यों लिया हमने? क्योंकि 2 क्या है? even number है, तो मैं जब 32 भी क्या हो गया? even हो गया, और जो भी even number रहता है, वो 2 से divisible होता ही है, clear? तो इसलिए 2 ले लेंगे, बिना सोच से समझे, directly, तो अब इसके factors क्या हो गया मतलब? तो देखिए, रूट में हम लिख साकते है, 1, 2, 3, 4, 5, 2 into 2 into 2 into 2 into 2, 1, 2, 3, 4, 5, 5 times हमने लिख दिया, है ना? अब क्योंकि square root है, तो 2, 2 के pairs बनेंगे, है ना? मतलब ये दो numbers का एक pair बन गया, ये दो numbers का एक pair बन गया, और ये अकेला है, तो ये अकेला ही रह साएगा, और इन दोनों में से एक एक बाहर निकल साएगा, मतलब 2 और 2 बाहर निकल गया, तो 2 into 2 ये बाहर निकल गया, और root में क्या बच्छा सिर्फ 2 ठीक है तो 2 into 2 कितना हो गया 4 root 2 4 root 2 अब इस number को हम किस से multiply करेंगे कि हमें positive rational number मिले है ना तो वो क्या कहलाएगा rationalizing factor तो अगर देखे 4 root 2 को हम root 2 से multiply करते हैं देखें यहां पर rough में 4 root 2 को अगर हम root 2 से multiply करेंगे तो root 2 root 2 क्या हो जाएगा 2 तो 4 root 2 कितना 4 into 2 कितना हो गया 8 मतलब यह जो 8 है यह positive rational number मिल गया हमको है ना मतलब कि यह जो root 2 क्या है rationalizing factor तो हम यहां पर यही करेंगे 4 root 2 को root 2 से multiply कर देंगे तो हमें मिल जाएगा 4 into 2 which is equal to 8 therefore rationalizing factor क्या है यहां पर तो हहां पर simplest rationalizing factor is क्या है root 2 तो हमें simplest form of the rationalizing factor जो हमें question में निकालना था वो हमने निकाल दिया क्या है root 2 clear हुआ वैसे ही देखते है second question तो question number 2 है root के अंदर 50 अब root के अंदर 50 तो इसको भी आप factorize कर सकते हो SCF निकालके या फिर आप directly भी हमें पता है 25 into 250 होता है है ना तो हम यहां पर डिरेक्टली लिख देते है 25 into 250 अब यह 25 जो है यह क्या है perfect square है तो 25 में से क्या बहार आजाएगा 5 बहार आजाएगा है ना यह 25 को हम इस प्राकार से भी लिख सकते 5 into 5 into 2 क्योंकि 5 5 सा 25 होता है तो यह 2 5 है मतलब 1 5 बहार तो यह बन गया 5 root 2 अब मतलब इसको भी हमें root 2 से ही multiply करना पड़ेगा है ना तो 5 into root 2 into root 2 तो यह क्या बन गया 5 into 2 which is equals to 10 मतलब इस question के लिए भी हमें rationalizing factor क्या मिल गया तो simplest rationalizing factor हमें मिल गया क्या root 2 ठीके बहुत ही easy questions है है ना easy लग रहे है solve करने में आप देखतें थर्ड वाला थर्ड क्या है root में 27 third question is root 27 अब 27 क्या number है कि हमें इसको ऐसा तोड़ना है कि एक number तो perfect square मिले और दूसरा number जिसका हम निकाल सकते तो ऐसा कौन सा number हो सकता है नहीं पता तो हम क्या करेंगे factorize करेंगे SCF निकालेंगे है ना तो SCF जब निकालेंगे तो आप 7 क्या है और नंबर है ना बतलब 2 के टेबल से तो जाएगा नी तो 3 के टेबल से जाएगा क्या इसको हमें क्या multiply करना पड़ेगा root 3 ताकि यह positive नंबर बन जाए तो यह बन गया 3 into 3 मता answer क्या मिल गया 9 तो अब इस question के लिए simplest rationalizing factor क्या है हमारे पास root 3 समझ मैं है simplest rationalizing factor क्या है root 3 देखते है fourth वाला तो fourth one is 3 upon 5 into root 10 चैके fourth है आपके पास 3 upon 5 into root 10 चैके तो अब इसमें क्या है root 10 को हमें देखना है कि factorize करके तो 10 2 के टेबल से होगा 5 times again with 5 टेबल 1 time मतलब 2 और 5 दोनों भी क्या है prime numbers है तो हम इसको direct 10 ही रहने देते है as it is हम क्या करेंगे फिर 3 upon 5 into root 10 अब इसके लिए simplest rationalizing factor क्या हो जाएगा root 10 ही होगा क्योंकि ये दोनों तो क्या है prime है तो तोड़के कोई मतला भी नहीं है तो direct root 10 ही लेते तो ये क्या बन गया 3 by 5 as it is into 10 आफ 5 1 times और 10 2 times तो 3 2 जा कितना मिल गया हमे 6 याने इस question के लिए simplest rationalizing factor क्या है आपका root 10 चाहिक है this is your answer question number 5 देखते हैं तो 5 है आपका 3 into root 72 चाहिक है 5th one is 3 root 72 चाहिक है ये 4th था ये 3rd था 5th वाला देखते हैं 3 root 72 तो अब 72 का भी हमें नहीं पता है तो direct बिना time waste के हम क्या करेंगे SCF निकालेंगे टाइम का बहुत importance होता है न मैच के paper में क्योंकि paper landy होता है और solve करने के लिए time कम पर जाता है तो इसलिए हमें फटा-फट सारे tables भी पता होने चाहिए at least 2 से लेकर 9 तक तो हमें table याद होने चाहिए एकदम पक्के से है ना अब क्योंकि even number है SCF में भी हमें जादा time नहीं लगाना है तो जादा time ना लगे इसलिए हमें दो चीजे ध्यान रखने है पहला एक तो अगर last number even है तो पूरा number भी even रहेगा और अगर even है मतलब 2 से divide हो जाएगा और दूसरा अगर odd number है तो हम सबसे पहले दिखेंगे कि 3 से divide हो रहे हैं क्या नहीं होगा तो फिर 5 ट्राइब करेंगे ठीक है तो टू से लित है इसको टू के टेबल से 7 नहीं आता लेकिन 6 आता है 3 ताइम्स बचा 1 तो 12 की तने बाहर आता है 6 ताइम्स फिर अगेन टू के टेबल से 1 और यहां पर 8 16 की तने बाहर आता है 8 times, 2 8s are 16 विड्टू के table से 18 आता है 9 times फिर 3 का table ले लेंगे 3 times 3 का table ले लेंगे 1 time तो इसके factors क्या हो जाएंगे 3 तो यह यहाँ पर ही रहेगा और इसके factors हो जाएंगे 1, 2, 3 3 times 2 और 2 times 3 है ना? अब हमें क्या करना है? pairs बनाने तो यह pair और यह pair मतलब बहार क्या क्या आएगा? बहार आएगा 2 और 3 और root में क्या बचेगा? 2 बचेगा तो इसको पहले multiply करके लिख देते 3 2s are 6, 6 3s are 18 और यहाँ पर root 2 ठीके? तो अब इसको किस number से multiply करना पड़ेगा? कि answer हमें positive rational number मिले? तो इसको हमें multiply करना पड़ेगा root 2 से तो हमें answer मिल जाएगा 18 into 2 अब 18 का table अगर नहीं आता है तो क्या करेंगे? 2 8s are 16 1 carry 2 1s are 2 and this is 3 तो कितना आगे answer? 36 मतलब इस question के लिए simplest rationalizing factor क्या है? हमारे पास root 2 समझ माया? अब ऐसे ही एक last question बचा है 4 root 11 है ना? अब देखें 4 root 11 को कैसे लिखेंगे? root 11 भी क्या है? प्राइम नमबर है तो इसको हमें किस number से multiply करना पड़ेगा? root 11 से करना पड़ेगा ताकि positive number मिले तो 4 into 11 कितना हो जाएगा? 44 और simplest rationalizing factor क्या हैगा इस question के लिए root 11 clear हो गए? तो ये थे 6 question question number 6 के अगर फिर भी आपको कोई doubt आता है तो आप please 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 comment करके पूछ सकते हैं और फिर आम उसको solve करेंगे ठीके? Thank you